दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों भारतीय राजव्यवस्था यानी Indian Polity के महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में आज की वीडियो में प्रस्तुत है इसका सातवां भाग, जिसमें हम परीक्षाओं की दृष्टि से संविधान एवं राजव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ेंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम विभिन्न संसदीय समितियों, सूचना का अधिकार अधिनियम, लोकसभा एवं राज्यसभा, सर्वोच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित विभिन्न अनुच्छेद तथा जनहित याचिका यानी पीआईएल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। दोस्तों ये वीडियो विभिन्न परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन के राजव्यवस्था खंड के साथ साथ टीजीटी, पीजीटी नागरिक शास्त्र, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर तथा नेट जेआरएफ राजनीति विज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों सबसे पहले हम इसमें संसदीय समितियों के प्रकार के बारे में जानेंगे। देखिए दोस्तों, संसदीय समितियां में दो प्रकार की समितियां हैं। एक तो हैं अस्थायी समितियां, दूसरा तदर्थ समितियां। अस्थायी समितियों की प्रकृति जो है ये अस्थायी होती है और इनका गठन प्रत्येक वर्ष होता है और कार्यकाल एक वर्ष होता है। तो देखिए जो संसद की अस्थायी समितियां हैं दोस्तों वो अस्थायी होती हैं और इनका गठन प्रत्येक वर्ष होता है और इनका कार्यकाल एक वर्ष का होता है। तदर्थ समितियां या एडहाक जो कमेटीज होती हैं, संसदीय एडहाक कमेटीज, इनकी प्रकृति अस्थायी होती है और इनका गठन जो है किसी विशेष उद्देश्य के लिए किया जाता है और कार्यकाल जो है कार्य या उद्देश्य के पूरा होने तक केवल इनका कार्यकाल रहता है। तो आपने देख लिया संसदीय समितियां दो प्रकार की होती हैं, अस्थायी समितियां और तदर्थ समितियां। दोस्तों अस्थायी समितियों का कार्यकाल जो है एक वर्ष होता है और इनका गठन प्रत्येक वर्ष किया जाता है, जबकि तदर्थ या एडहाक कमेटी जो होती हैं वो किसी विशेष उद्देश्य के लिए बनाई जाती हैं और जैसे ही वो उद्देश्य पूरा होता है वो समाप्त हो जाती हैं और तदर्थ कमेटी अस्थायी होती हैं। आइए देखते हैं दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण खंड, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005। दोस्तों सूचना का अधिकार अधिनियम, डेट याद रखिएगा कि ये 11 मई 2005 को लोकसभा द्वारा पारित किया गया है और सूचना का अधिकार एक विधिक अधिकार है। देखिए ये याद रखिएगा, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। दोस्तों सूचना का अधिकार या राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट 2005 को 11 मई 2005 को लोकसभा द्वारा पारित किया गया, 12 मई 2005 को राज्यसभा द्वारा पारित किया गया और सूचना का अधिकार अधिनियम 12 अक्टूबर 2005 को लागू हुआ था। दोस्तों देखिए, सूचना का अधिकार अधिनियम नमित शर्मा बनाम भारत संघवाद में इसको विधिक अधिकार कहा गया है। अब आइए देखते हैं संसद की वित्तीय समितियां। दोस्तों, संसद की वित्तीय समितियों का उद्देश्य क्या है? सार्वजनिक व्यय पर संसदीय नियंत्रण स्थापित करना। इसमें एकल समिति और संसद संयुक्त समिति होती है। एकल समिति में दोस्तों प्राकलन समिति है, जिसमें सदस्य संख्या तीस होती है और प्राकलन समिति के जो सदस्य होते हैं वो केवल राज लोकसभा से लिए जाते हैं। तो देखिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण समिति है प्राकलन समिति या एस्टीमेट कमेटी। इसमें कुल तीस सदस्य होते हैं जो लोकसभा से लिए जाते हैं। इसके अलावा संयुक्त समिति जो होती है, इसमें देखिए संयुक्त समिति में लोक लेखा समिति और सरकारी उपक्रम समिति है। लोक लेखा समिति में कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है कितने सदस्य होते हैं, तो लोक लेखा समिति में 22 सदस्य, जिनमें 15 लोकसभा से और 7 सदस्य राज्यसभा से लिए जाते हैं। इसी तरह जो सरकारी उपक्रम समिति है, इसमें भी 22 सदस्य होते हैं, जिसमें लोकसभा से 15 और राज्यसभा से 7 सदस्य लिए जाते हैं। तो सबसे बड़ी समिति जो वित्तीय समिति है वो प्राकलन समिति है, जिसमें कुल 30 सदस्य होते हैं और ये सभी सदस्य लोकसभा से लिए जाते हैं। दोस्तों, अस्थायी संसदीय समितियों के जो प्रकार होते हैं उनके बारे में जानते हैं। तो अस्थायी संसदीय समितियां जो हैं वो वित्तीय समितियां होती हैं और परीक्षण और नियंत्रण के लिए गठित की जाती हैं। विभागीय अस्थायी समितियां संसदीय अस्थायी समितियों के अंतर्गत, इसके अलावा जांच समितियां और सदन के दैनिक कार्यों से संबंधित समितियां और सदन की समिति और सेवा समिति, ये अस्थायी संसदीय समितियों के प्रकार हैं। अब आइए देखते हैं दोस्तों संयुक्त बैठक, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, संयुक्त बैठक से संबंधित प्रावधान हमारे संविधान के अनुच्छेद 108 में वर्णित है। तो देखिए, जो संसद के संयुक्त बैठक है उसमें अनुच्छेद 108 में प्रावधान दिया गया है और संयुक्त बैठक को आहूत या बुलाने का अधिकार राष्ट्रपति को है और इसकी अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर के द्वारा की गई है, की जाती है। दोस्तों, संयुक्त बैठक अब तक केवल तीन बार बुलाई गई है। तो याद रखिएगा, संयुक्त बैठक जो अनुच्छेद 108 में जो प्रावधान दिए गए हैं उसके अनुसार अब तक तीन बार संयुक्त बैठक बुलाई गई है। पहला 1961 में दहेज निरोधक विधेयक पर, दूसरा 1978 में बैंक सेवा आयोग निरसन विधेयक पर और वर्ष 2002 में पोटा पर। तो ये तीन बार बुलाई गई है संयुक्त बैठक।
आइए देख लेते हैं धन विधेयक से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उनके बारे में। दोस्तों, धन विधेयक जो है इसके अंतर्गत अनुच्छेद 109 और 110 से संबंधित प्रावधान हैं और धन विधेयक को, धन विधेयक जो मनी बिल होता है इसको केवल लोकसभा में पुनर्स्थापित किया जाता है और कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्धारण लोकसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर के द्वारा किया जाता है। दोस्तों, धन विधेयक को राज्यसभा केवल चौदह दिनों तक रोक सकती है, उसके बाद उसे वापस लौटाना पड़ता है या नहीं लौटाएगी तो इसको पारित मान लिया जाता है राज्यसभा से। आइए कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं परीक्षाओं की दृष्टि से। तो लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो ये लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा। अगला प्रश्न है कि सामान्यतया लोक लेखा समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है लोकसभा से विपक्ष के किसी सदस्य को। अगला प्रश्न है कि लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट सौंपती है किसको? लोकसभा अध्यक्ष को। अगला प्रश्न, भारत ने वन संरक्षण अधिनियम कब पारित किया है? तो दोस्तों, भारत सरकार द्वारा 1980 में वन संरक्षण अधिनियम पारित किया गया है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में मनोनीत किए जा सकते हैं कितने व्यक्ति? तो 12 व्यक्ति। और प्रथम अभिनेत्री जो राज्यसभा के लिए नामांकित की गई थी वो नरगिस दत्त थी। और राज्यसभा के दो तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं कितना? तो प्रत्येक दो वर्ष की समाप्ति पर। तो ये देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। अब आइए देखते हैं दोस्तों संसद से संबंधित विभिन्न प्रावधानों को। देखिए दोस्तों, संसद से संबंधित जो प्रावधान हैं ये अनुच्छेद उन्यासी से 122 तक संसद से संबंधित प्रावधान हैं और संविधान के भाग पाँच में अध्याय दो में जो है इसमें वर्णन है। दोस्तों, अनुच्छेद उन्यासी में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दो सदनों यानी लोकसभा और राज्यसभा से मिलकर बनेगी। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहले हम लोकसभा से संबंधित प्रावधानों को देखते हैं, उसके बाद राज्यसभा के बारे में देखेंगे। तो देखिए, लोकसभा से संबंधित प्रावधान जो हैं दोस्तों, लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 550 हो सकती है करंट डेटा के अनुसार, और इसका गठन राज्यों से अधिकतम 530 और संघ राज्य क्षेत्र यानी यूनियन टेरिटरी से अधिकतम 20 सदस्यों से मिलकर बना होता है। अनुच्छेद तिरानवे में लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव है। अनुच्छेद चौरानवे में लोकसभा के सदस्यों में से ही लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के चुनाव का वर्णन है। इसके अलावा दोस्तों, अध्यक्ष अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को और उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र अध्यक्ष को सौंपता है और बहुमत से पारित संकल्प द्वारा अध्यक्ष को हटाया जा सकता है। और लोकसभा सचिवालय, दोस्तों ये प्रश्न बार-बार आता है कि लोकसभा सेक्रेटरिएट जो होता है ये लोकसभा अध्यक्ष के अंतर्गत कार्य करता है। सीटों का आवंटन किस प्रकार से होता है लोकसभा में? तो सीटों का आवंटन राज्यवार सीटों का आवंटन वर्ष 1971 की जनगणना पर आधारित है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 के अनुसार ये निर्धारण वर्ष 2026 तक यथावत रखा जाएगा और इसमें राज्यों की जनसंख्या के आधार पर सीटें आवंटित की गई हैं लोकसभा में। इसके अलावा दोस्तों, नवनिर्वाचित लोकसभा का सामान्यतः सबसे वरिष्ठ सदस्य जो होता है उसको प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किया जाता है और प्रोटेम स्पीकर का कार्य आम चुनाव के बाद जो नए सदस्य चुनकर आते हैं उनको शपथ दिलाना होता है। अनुच्छेद 103 के अंतर्गत दोस्तों लोकसभा का कोरम या गणपूर्ति कुल सदस्य संख्या का एक बटे दसवां भाग होता है। लोकसभा का प्रथम अधिवेशन 13 मई उन्नीस सौ बावन को हुआ था और गणेश वासुदेव मावलंकर लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। दोस्तों, लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष श्रीमती मीरा कुमार और लोकसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधित्व वाला राज्य जो है उत्तर प्रदेश है, क्योंकि यहाँ पर लोकसभा से 80 सीटें हैं। दोस्तों, इसके अलावा अवधि जो है लोकसभा की क्या होती है, तो लोकसभा की अवधि प्रथम अधिवेशन के लिए नियत तारीख से पाँच वर्ष तक की अवधि की होती है और राष्ट्रपति को समय से पहले लोकसभा को विघटित करने का अधिकार है। और इसके अलावा आपातकाल में एक बार में इसके कार्यकाल में एक वर्ष तक की बढ़ोतरी हो सकती है और लोकसभा सदस्य बनने के लिए अधिकतम जो आयु सीमा है वो कम से कम 25 वर्ष होनी चाहिए, अधिकतम कोई समय निर्धारण नहीं किया गया है। अब आइए राज्यसभा से संबंधित प्रावधानों को देखते हैं। राज्यसभा में अधिकतम दोस्तों 250 सीटें हो सकती हैं और इसमें देखिए राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के अधिकतम 238 निर्वाचित अप्रत्यक्ष रूप से और इसमें 12 सदस्य मनोनीत होते हैं राष्ट्रपति द्वारा। और राज्यसभा सदस्यों का जो निर्वाचन होता है दोस्तों ये आनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत द्वारा होता है और राष्ट्रपति द्वारा नामांकित 12 सदस्य साहित्य, विज्ञान, कला और समाज सेवा के क्षेत्र में विशेष ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव रखते हैं। दोस्तों, लोकसभा की तरह राज्यसभा जो है विघटित होने वाला सदन नहीं है, ये एक अस्थायी सदन है, इसका विघटन नहीं होता है और इसके एक तिहाई सदस्य जो होते हैं प्रत्येक दूसरे वर्ष बाद सेवानिवृत्त होते हैं। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष होता है और राज्यसभा के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु तीस वर्ष होनी चाहिए। दोस्तों, उपराष्ट्रपति जो होता है वो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र सभापति को सौंप, उपसभापति जो है अपना त्यागपत्र जो है सभापति को सौंपता है और उपसभापति बहुमत से पारित संकल्प द्वारा हटाया जा सकता है। दोस्तों, राज्यसभा के बारे में कुछ अन्य उपबंधों को देख लेते हैं।
दोस्तों, राज्यसभा जो है अखिल भारतीय सेवाओं के सृजन करने की राज्यसभा की एकांतिक शक्ति है और संविधान की चौथी अनुसूची में राज्यसभा के लिए राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के सीटों के आवंटन का प्रावधान है और अनुच्छेद दो सौ बावन के द्वारा दो या दो से अधिक राज्यों के विधानमंडलों द्वारा प्रस्ताव पारित करके संसद से राज्य सूची के विषयों पर कानून निर्माण का अनुरोध कर सकती है। तो आपने देख लिया लोकसभा और राज्यसभा से संबंधित विभिन्न प्रावधानों को और लोकसभा और राज्यसभा में प्रमुख अंतर क्या हैं, आप इन्हीं जो प्रावधानों के आधार पर समझ सकते हैं। आइए देखते हैं परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को। देखिए, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितना है? तो छह वर्ष होता है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? ये भी लोकसभा अध्यक्ष। राज्यसभा का गठन कब हुआ था? तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को। राज्यसभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। और अवशिष्ट शक्तियों पर कानून कौन बना सकता है? संसद अवशिष्ट शक्तियों पर कानून बना सकती है। दोस्तों, धन विधेयक कहाँ पुनर्स्थापित किया जाता है? केवल लोकसभा में। संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार और उन्मुक्तियों को कौन निर्धारित करता है? तो अनुच्छेद 105 संसद सदस्यों के विशेषाधिकार और उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है। और अगला प्रश्न है, संसद विधानसभा के किसी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है जब वह बिना सदन को सूचित किए लगातार कितने दिनों तक? साठ दिनों तक अनुपस्थित रहता है। और दोस्तों, भारत की संचित निधि से धन निकालने के लिए कौन सा विधेयक पारित करना पड़ता है? तो ये है विनियोग विधेयक। अब आइए देखते हैं दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय या भारत के सुप्रीम कोर्ट से संबंधित महत्वपूर्ण प्रावधानों को। देखिए, सर्वोच्च न्यायालय दोस्तों अनुच्छेद 124 से लेकर अनुच्छेद एक सौ सैंतालीस में, संविधान के अनुच्छेद 124 से एक सौ सैंतालीस तक सर्वोच्च न्यायालय संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन जो है, गठन जो है 26 जनवरी 1950 को किया गया था और इसका उद्घाटन 28 जनवरी 1950 को किया गया था। दोस्तों, प्रारंभ में इसमें आठ न्यायाधीश होते थे मुख्य न्यायाधीश समेत, लेकिन वर्तमान में इसमें कुल चौंतीस न्यायाधीश हैं, यानी तैंतीस न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश। तो याद रखिएगा, सर्वोच्च न्यायालय का गठन 26 जनवरी 1950 को और इसका उद्घाटन 28 जनवरी 1950 को किया गया था। देखिए, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की जो दोस्तों नियुक्ति है वो किसके द्वारा की जाती है? तो सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा कॉलेजियम की सिफारिश पर की जाती है और सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं इनको राष्ट्रपति शपथ दिलाते हैं।
और पदत्याग जो है, सर्वोच्च न्यायालय का कोई न्यायाधीश अब राष्ट्रपति को संबोधित करके अपना पदत्याग कर सकता है और इनकी सेवानिवृत्ति की आयु यानी सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के सेवानिवृत्ति की आयु पैंसठ वर्ष होती है। दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद की योग्यता क्या है? तो वो भारत का नागरिक हो, किसी उच्च न्यायालय या कम से कम पाँच वर्ष तक न्यायाधीश रहा हो, उच्च न्यायालय विभिन्न न्यायालयों में मिलाकर दस वर्ष तक अधिवक्ता रहा है या राष्ट्रपति की राय में कानून का ज्ञाता रहा हो, तो ऐसे व्यक्ति सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश पद पर नियुक्त किए जा सकते हैं। देखिए, कुछ प्रश्नों को देख लेते हैं। खाद्य मिलावट निवारण अधिनियम उन्नीस सौ चौवन कब लागू हुआ था? एक जून 1955 से। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 कब लागू हुआ? 26 अक्टूबर 2006 से। और एक प्रश्न और आता है दोस्तों, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी कब लागू हुआ? तो ये 30 जनवरी 1990 से लागू हुआ था। अब आइए देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पर सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित महत्वपूर्ण अनुच्छेदों को जो परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। देखिए दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय से जो संबंधित अनुच्छेद हैं 124 से शुरू होता है। अनुच्छेद 124 में उच्चतम न्यायालय के स्थापना और गठन से संबंधित प्रावधान है। अनुच्छेद 125 न्यायाधीशों के वेतन इत्यादि संबंधी प्रावधान है। अनुच्छेद 126 में कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश के नियुक्ति का प्रावधान किया गया है और अनुच्छेद 127 तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में वर्णन है। अनुच्छेद 128 में दोस्तों उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की उपस्थिति के संबंध में, अनुच्छेद 129 में अभिलेख न्यायालय के रूप में उच्चतम न्यायालय का वर्णन करता है। अनुच्छेद 131 जो है उच्चतम न्यायालय के मूल क्षेत्राधिकार और अनुच्छेद 132 से 36 जो है वो सर्वोच्च न्यायालय के अपीली क्षेत्राधिकार। अनुच्छेद 137 में उच्चतम न्यायालय द्वारा पुनर्विलोकन या जुडिशियल रिव्यू संबंधी अधिकार। अनुच्छेद 141 में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा घोषित विधि भारत के सभी न्यायालयों पर बाध्यकारी होती है। अनुच्छेद 142 में प्रावधान है कि उच्चतम न्यायालय की डिक्री और आदेशों का प्रवर्तन और प्रकटीकरण आदि के बारे में आदेश दिया गया है। और अनुच्छेद एक यानी 143 राष्ट्रपति की उच्चतम न्यायालय से सलाह करने की शक्ति का वर्णन किया गया है। दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कैसे हटाए जाते हैं? तो दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं उनको हटाए जाने का एकमात्र आधार जो है कदाचार या असमर्थता होती है। इससे संबंधित अनुच्छेद 124 चार और 124 पाँच हैं और सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाए जाने की प्रक्रिया जो है वो संसद के प्रत्येक सदन द्वारा अपनी कुल सदस्य संख्या के बहुमत द्वारा और उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत से जो संकल्प पारित किया जाएगा उसके द्वारा सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाया जा सकता है।
आइए कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं। उच्चतम न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत कब प्रतिपादित किया? तो केशवानंद भारतीवाद 1973 में। भारतीय संविधान का संरक्षक या अभिभावक किसे कहा जाता है? सर्वोच्च न्यायालय को। संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार किसे है? सर्वोच्च न्यायालय को। भारतीय संविधान में न्यायिक पुनर्विलोकन या जुडिशियल रिव्यू का आधार क्या है? तो ये है विधि का शासन। और उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसमें निहित है? संसद में। इसके अलावा दोस्तों, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतन निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? तो संसद द्वारा अनुच्छेद 125 एक के तहत। अगला प्रश्न है कि सेवानिवृत्त होने के पश्चात सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश कहाँ पर वकालत कर सकते हैं? तो किसी भी न्यायालय में नहीं। अगला प्रश्न है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। और सर्वोच्च न्यायालय के कॉलेजियम में मुख्य न्यायाधीश के अतिरिक्त अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश कितने होते हैं? तो चार अन्य न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम में शामिल होते हैं। अगला प्रश्न है, केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति किसके अंतर्गत है? तो ये मूल अधिकारिता के अंतर्गत आती है। अगला प्रश्न है, सर, उच्चतम न्यायालय की अब तक की सबसे बड़ी पीठ तेरह न्यायाधीशों की गठित की गई थी किस मामले में? तो केशवानंद भारती बनाम केरल राज्यवाद 1973 में। अगला प्रश्न है, वह अनुच्छेद जिसके अंतर्गत उच्चतम न्यायालय में सुधारात्मक याचिका दाखिल की जाती है, तो ये है अनुच्छेद 142। अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय से विधि के प्रश्न पर राय लेने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को। और उच्चतम न्यायालय ने न्यायाधीशों की नियुक्ति के लिए कॉलेजियम व्यवस्था कब अपनाया है? तो याद रखिएगा 1993 में कॉलेजियम व्यवस्था अपनाया गया है। जनहित याचिका की माता के नाम से किसको जाना जाता है? तो ये कपिला हिंगोरानी देवी, पुष्पा कपिला हिंगोरानी को जनहित याचिका की माता के रूप में जाना जाता है। और अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों के कार्रवाइयों की भाषा क्या है? तो ये है अंग्रेजी। अब आइए देखते हैं दोस्तों पीआईएल या जनहित याचिका के बारे में। पीआईएल क्या है? पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, जिसको जनहित याचिका कहते हैं। और जनहित याचिकाओं का जनक देश यानी शुरुआत कहाँ से हुई है? तो यूएसए से हुई है। और भारत में जनहित याचिका के जनक न्यायमूर्ति पी एन भगवती माने जाते हैं और इसकी शुरुआत भारत में उन्नीस सौ उन्यासी यानी 1979 में हुई थी। अब आइए कुछ विविध प्रश्नों या विविध तथ्यों को जान लेते हैं। दोस्तों, एक प्रश्न पूछता है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में कितने विषय हैं? तो दोस्तों, वर्तमान में संघ सूची में अट्ठानवे, राज्य सूची में उनसठ और समवर्ती सूची में बावन विषय हैं, जबकि मूल सूची में संतानवे संघ सूची के अंतर्गत, राज्य सूची में छाछठ और समवर्ती सूची में सैंतालीस विषय थे। इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद देख लेते हैं। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर महाराष्ट्र और गुजरात राज्यों के संबंध में विशेष उपबंध करता है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर क नागालैंड राज्य के बारे में, अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ख असम राज्य के बारे में और तीन सौ इकहत्तर ग मणिपुर राज्य के बारे में विशेष उपबंध करता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो भारतीय राजव्यवस्था से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए, जैसे सामान्य अध्ययन के राजव्यवस्था खंड, टीजीटी पीजीटी नागरिक शास्त्र, गवर्नमेंट इंटर कॉलेज प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर, नेट जेआरएफ राजनीति विज्ञान के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।